हेलो एवरीवन, मैं हूं एडवोकेट शोएब और आप देख रहे हैं Spreading Law. तो आज की वीडियो Jurisprudence के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर होने वाली है, जो है Social Engineering Theory. ये Social Engineering Theory exam point of view के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस theory को पूरा समझने के लिए और इस theory के बारे में पूरी जानकारी पाने के लिए इस वीडियो को स्टार्ट टू एंड ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। So without wasting any time let's begin this video. तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि हम आज की वीडियो में कौन से टॉपिक्स पर डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे Social Engineering Theory के बारे में। What is this theory, Social Engineering theory क्या है, इस बारे में हम देखेंगे। उसके बाद में जो theory of interest Roscoe Pound ने बताया है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। उस theory of interest के ऊपर डिपेंड जो फाइव Jural Postulates Roscoe Pound ने बताए हैं उन फाइव Jural Postulates के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। और इस theory को जिस तरह से jurist ने क्रिटिसाइज किया है उन क्रिटिसिज्म्स के बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि Social Engineering Theory क्या है। Roscoe Pound जो एक ग्रेटेस्ट अमेरिकन jurist था, जिसने Social Engineering Theory को डेवलप किया, जिसे मॉडर्न अमेरिकन Jurisprudence का, सोशियोलॉजिकल Jurisprudence का फादर भी कहा जाता है। तो जब उसने ये Social Engineering Theory को डेवलप किया तो सबसे पहला क्वेश्चन उससे ये पूछा गया कि इस theory को आपने Social Engineering Theory क्यों नाम दिया। तो इस क्वेश्चन का आंसर देते वक्त Roscoe Pound ऐसा बताते हैं कि जैसे कि इंजीनियर्स कोई भी मशीन का इन्वेंशन करते वक्त उस मशीन की लगने वाली हर एक चीज़ की पूरी इंफॉर्मेशन लेते हैं, डीप स्टडी करते हैं, वैसे ही लॉ मेकर्स का काम क्या है, कोई भी लॉ बनाते वक्त सोसाइटी में जाकर उस सोसाइटी के अंदर पूरा डीप स्टडी कर कर ही लॉ बनाए, जिसके ज़रिए सोसाइटी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट कम हो और पीस एंड हार्मोनी इंक्रीज हो। जो लॉ, लॉ का मेन मोटिव क्या है, Roscoe Pound ऐसा बता रहे हैं कि लॉ का मेन मोटिव ये है कि सोसाइटी के बीच में पीस एंड हार्मोनी को बढ़ाए रखना और जो भी कॉन्फ्लिक्ट सोसाइटी में होने वाला है उस कॉन्फ्लिक्ट को डिक्रीज करना, कम करना। लॉ ऐसा होना चाहिए कि जिससे सोसाइटी में ऑलवेज हार्मोनी मेंटेन रहे, हर एक आदमी खुश रहे, कोई भी आदमी उस लॉ के वजह से परेशान न हो, ऐसा लॉ होना चाहिए। इसीलिए लॉ मेकर्स का काम क्या है, लॉयर्स का काम क्या है कि लॉ को ऐसा बनाए जिससे सोसाइटी में हैप्पीनेस बरकरार रहे। तो इसीलिए लॉयर्स के टास्क को, लॉ मेकर के टास्क को इंजीनियर से कंपेयर किया और इस theory को social engineering theory Roscoe Pound ने नाम दिया। Afterwards if we see, Roscoe Pound gave much importance to the interest in his social engineering theory. तो अब इंटरेस्ट क्या है? Interest means satisfaction of wants, जहाँ पर वांट्स का सेटिस्फैक्शन हो सके, तो वो इंडिविजुअल के वांट्स हो, सोसाइटी के वांट्स हो या स्टेट के वांट्स हो, जहाँ पर भी वांट्स का सेटिस्फैक्शन हो सके उसे इंटरेस्ट कहा जाता है, ऐसा Roscoe Pound बता रहा है। तो बैलेंसिंग ओवर इंटरेस्ट कैसा किया Roscoe Pound ने इसके theory में? तो if Roscoe Pound बता रहा है if there is conflict between the individual interest and the social interest, then social interest always prevails over individual interest. मतलब अगर इंडिविजुअल इंटरेस्ट और सोशल इंटरेस्ट के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो तो सोशल इंटरेस्ट को मच इंपॉर्टेंस देना चाहिए, क्योंकि maximum satisfaction of wants with the least friction. Social interest को अगर हम इंपॉर्टेंस दे तो वहाँ पर मच मतलब ज़्यादा लोगों का वांट्स का सेटिस्फैक्शन होने वाला है और इंडिविजुअल इंटरेस्ट में सिर्फ अ सिंगल इंडिविजुअल के वांट्स का सेटिस्फैक्शन होने वाला है। तो इसलिए Roscoe Pound ने इस theory में सोशल इंटरेस्ट के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया है कि सोशल इंटरेस्ट का सेटिस्फैक्शन होना ज़रूरी है, ऐसा Roscoe Pound बता रहा है। इसी इंटरेस्ट को डिस्क्राइब करने के लिए Roscoe Pound ने एक theory दी है, theory of interest, जिसके अंदर इंटरेस्ट को प्रॉपरली क्लासिफाइड कर कर उसे डिस्क्राइब किया है, जो कि हम फर्दर देखने ही वाले हैं। और ये भी हम देखने वाले हैं कि जो इंटरेस्ट Roscoe Pound ने डिस्क्राइब किया है, जो कि क्लासिफाइड किया है, वो आज जो भी लॉज हमारे इंडिया में जो भी लॉज बने हैं, जैसे कि क्रिमिनल लॉज है, कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्ट्रैक्ट लॉज है, उन लॉज में इस theory का इस्तेमाल हुआ है या नहीं हुआ है, हुआ है तो किस तरह से उसका इस्तेमाल हुआ है, इसका पूरा आज हम डीप स्टडी करने वाले हैं। तो इस वीडियो को स्टार्ट टू एंड आप ज़रूर देखिए। Now interest, Roscoe Pound ने उसके social engineering theory के अंदर थ्री पार्ट्स में इंटरेस्ट को डिवाइड किया है। फर्स्ट वन है प्राइवेट इंटरेस्ट, सेकंड है स्टेट और public interest, and third one is the social interest. जो प्राइवेट इंटरेस्ट है वो किसी इंडिविजुअल के लिए अप्लाई होता है, मतलब किसी पर्सन का इंटरेस्ट क्या होगा उसे प्राइवेट इंटरेस्ट के अंदर Roscoe Pound ने डिस्कस किया है। तो सबसे पहले प्राइवेट इंटरेस्ट देखते हैं।
Private interest further divided into three types. वो थ्री टाइप्स कौन से है? Individual interest, domestic relations of the individual, interest of substance of the individual. तो इंडिविजुअल इंटरेस्ट जो भी है पर्सन का वो किससे रिलेटेड होगा? पर्सनैलिटी, जो इंडिविजुअल की जो भी पर्सनैलिटी के अंदर जो भी उसका इंटरेस्ट है वो। सेकेंड वन का इंडिविजुअल का interest related to his reputation in the society. Third one, he has freedom of choice, that is known as freedom of volition. और लास्ट वन क्या है? Freedom of conscience. इन सभी चीज़ों के अंदर इंडिविजुअल का इंटरेस्ट क्या है, कैसा होगा, उन, उनसे रिलेटेड लॉज बनाने को Roscoe Pound ने इस theory में कहा है। अब अगर हम इंडिविजुअल इंटरेस्ट को Indian Laws के अंदर अप्लाई किया जाए, अगर ये इंडिविजुअल इंटरेस्ट हम Indian Laws से कैसा सेफगार्ड हुआ है अगर ये देखें, तो सबसे पहले तो ये कॉन्स्टिट्यूशन से सेफगार्ड किया गया है, जैसे कि right to life, right to personal liberty है, राइट टू प्राइवेसी, या फिर freedom of choice, freedom of conscience, ये सभी चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बताई गई है। इसलिए ये कॉन्स्टिट्यूशन इंडिविजुअल इंटरेस्ट को सेफगार्ड कर रहा है, मतलब इंडिविजुअल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कॉन्स्टिट्यूशन में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी किया गया है। और क्रिमिनल लॉज जब जहाँ पर इंटरेस्ट आ रहा है इंडिविजुअल का, तो उसे क्रिमिनल लॉ से भी सेफगार्ड किया गया है Indian Laws के अंदर। फिर टॉर्ट, कॉन्ट्रैक्ट, इंडिविजुअल का इंटरेस्ट कोई कॉन्ट्रैक्ट बनाने पर है, एग्रीमेंट पर है, तो सभी टॉर्ट और कॉन्ट्रैक्ट लॉ से भी इंडिविजुअल इंटरेस्ट को Indian Laws में प्रोटेक्ट किया गया है। अगर इंडिविजुअल का इंटरेस्ट डोमेस्टिक रिलेशन में कैसा होगा, तो husband and wife relation, parents and children, children's relations, marital life, ये सभी चीज़ें डोमेस्टिक रिलेशंस जो भी इंडिविजुअल्स के इंटरेस्ट है डोमेस्टिक रिलेशन के अंदर उनके बारे में बताता है। जब हस्बैंड एंड वाइफ के अंदर domestic relation, parents and childrens का डोमेस्टिक रिलेशन, ये सभी फैमिली लॉज में प्रोटेक्ट किया गया है। ये domestic relations, individual interest, family laws इसे सेफगार्ड कर रहा है। और जो भी लॉज रिलेटेड टू मैरिज है, laws related to adoption, succession, ये सभी चीज़ें इन डोमेस्टिक रिलेशंस के इंडिविजुअल इंटरेस्ट को सेफगार्ड कर रही है। और थर्ड वन जो है इंटरेस्ट ऑफ सब्सटेंस, इंडिविजुअल का इंटरेस्ट किसी सब्सटेंस में हो, जैसे कि प्रॉपर्टी, सक्सेशन या कोई कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशंस है या फिर फॉर्मिंग ऑफ एसोसिएशन है, ये सभी चीज़ों के अंदर इंडिविजुअल का इंटरेस्ट है तो वो Indian Laws में कैसे उसे प्रोटेक्ट किया गया है, तो फिर जो भी कॉन्ट्रैक्ट लॉज है या फिर प्रॉपर्टी या सक्सेशन आए तो लॉज रिलेटेड टू प्रॉपर्टी या सक्सेशन है, ये जो Roscoe Pound ने इंटरेस्ट को डेमो, डिस्कस किया है उस हिसाब से Indian Laws किस तरह से अप्लाई हुए हैं प्राइवेट इंटरेस्ट के ऊपर, वो अभी हमने देखा। Second one is the state interest और public interest. Interest of state in preservation of state. State is not a natural person, it is a juristic person, that's why it has some interest. Such interests are to maintain its economy that requires the currency. That's why to safeguard, to protect or to secure the economy of the state, the laws related to currencies are required, or to protect from any fraud, laws related to crime are required. Second one is state as a guardian of the social interest. If we see the case of Bhopal gas disaster, in which most of the peoples were dead, in that case state fight on behalf of the dead persons or victims. It shows that state is a guardian person. Third interest जो Roscoe Pound ने बताया है वो social interest in the society, जिसमें पहला है social interest in the general security. Society में जनरल सिक्योरिटी मेंटेन करने के लिए पीस एंड हार्मोनी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसा Roscoe Pound बता रहा है। जनरल हेल्थ मेंटेन करना ज़रूरी है, जिसके लिए कौन से लॉज बनाने होंगे उस हिसाब से लॉज को बनाना है। जैसे कि सिक्योरिटी जहाँ पर आ रही है वहाँ पर criminal laws are required, laws related to crime are required. जब सिक्योरिटी आ रही है तो प्रोटेक्ट करने के लिए क्रिमिनल लॉज ज़रूरी है। दूसरा जो है वो social interest in security of the social institutions. Social institutions को प्रिजर्व करने के लिए लॉज बनाना ज़रूरी है, ऐसा Roscoe Pound बता रहा है। अब सोशल इंस्टीट्यूशंस कौन से है? Religious institutions, marriage institutions, political institutions, economical institutions. अगर अब हम देखें ये सोशल इंस्टीट्यूशन Indian Laws में कैसे प्रोटेक्ट किए गए हैं, तो अगर रिलीजियस इंस्टीट्यूशन देखें तो in constitution of India article 25 to article 28 are given to protect the religious rights of the person. Freedom of religion are given in article 25 to 28 of the constitution of India, जहाँ पर सोशल इंस्टीट्यूशन में का जो एक है रिलीजियस इंस्टीट्यूशन वो प्रोटेक्ट हो रहा है। दूसरा अगर देखें तो मैरिज इंस्टीट्यूशन, तो मैरिज इंस्टीट्यूशन को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या ज़रूरी है? लॉज रिलेटेड टू मैरिज बनाना ज़रूरी है, फैमिली लॉज जो है वो बनाना ज़रूरी है, ऐसा Roscoe Pound बता रहा है। तभी जो है वो कॉन्फ्लिक्ट कम होगा और हार्मोनी बढ़ेगी सोसाइटी में। थर्ड वन जो है वो social interest in the preservation of general morale. Interest preserving general morale by prohibiting any transaction or acts which are against the morality. Such transactions are namely drunkenness, corruption, child marriage, gambling. इसका मतलब क्या है? ऐसे कोई भी ट्रांजैक्शंस जो जनरल मोरल या मोरालिटी को नुकसान पहुंचा रहे हो, जो कि मोरालिटी के अगेंस्ट जा रहे हो, इन ट्रांजैक्शन को, इन एक्ट्स को रोकना ज़रूरी है। जैसे कि वो कौन से एक्ट्स है जो मोरालिटी के अगेंस्ट जा रहे हैं? Corruption, child marriage, gambling, drunkenness. तो इन सभी एक्ट्स के अगेंस्ट लॉज बनाना ज़रूरी है जो इन सभी एक्ट्स को प्रोहिबिट कर सके, जिससे सोसाइटी में कॉन्फ्लिक्ट कम हो और हार्मोनी बढ़े। तो next one is social interest in conservation of the social resources. तो सोशल रिसोर्सेज में क्या आता है? जैसे कि नेचुरल रिसोर्सेज। नेचुरल रिसोर्सेज में एयर, वाटर, लैंड, इन सब का कंजर्वेशन होना ज़रूरी है, जिसके लिए इन्वायरमेंटल लॉ रिक्वायर्ड है, इन्वायरमेंटल लॉ ज़रूरी है। सेकेंड वन उसमें क्या है? Protection of the economically weaker section of the society. जो भी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है सोसाइटी का, उनका प्रोटेक्शन होना ज़रूरी है, जिसके लिए फिर एक बार क्रिमिनल लॉज रिक्वायर्ड है। तो one is social interest in the general progress. Social interest in the general progress includes the economical, political and cultural progress. For example, freedom of trade and commerce, freedom of speech and expression in the society. This all includes in the general interest in the general progress. If we see this interest in Indian law is safeguarded in the Constitution of India. Now sixth one is the is social interest which promote the human personality. Social interest which promote the human personality by enabling person to live social, political, cultural life which improves his personality.
This right of the person who lives in the society is safeguarded by the Constitution of India, which we have seen earlier in the private interest. जो ह्यूमन पर्सनैलिटी को प्रमोट करने का राइट है, जो भी पर्सन सोसाइटी में रह रहा हो और उसकी ह्यूमन पर्सनैलिटी को प्रमोट करने का जो भी राइट है वो प्राइवेट इंटरेस्ट के अंदर भी बताया गया है, जो यहाँ पर इस theory में Roscoe Pound के ओवरलैप हो रहा है। जो राइट है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में सेफगार्ड किया गया है। तो ये था इंटरेस्ट, जिसके अंदर Roscoe Pound ने थ्री पार्ट्स में इंटरेस्ट को डिवाइड किया, प्राइवेट इंटरेस्ट, स्टेट इंटरेस्ट और Social Interest. जो प्राइवेट इंटरेस्ट है वो अगर हम Indian Laws में देखें तो private interest almost constitution of India, criminal laws, contract laws, tort, marriage, family laws में सेफगार्ड किया गया है। वैसे अगर स्टेट इंटरेस्ट भी देखें तो क्रिमिनल लॉज या फिर laws related to currency, army laws, इन सभी के अंदर स्टेट इंटरेस्ट को सेफगार्ड किया गया है। और Social Interest भी अगर हम देखें तो इन्वायरमेंटल लॉज, क्रिमिनल लॉज, फिर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, इन सभी चीज़ों के अंदर Roscoe Pound की theory को अप्लाई किया गया है लॉज को बनाते वक्त। तो ये था interest. Next is Jural Postulates. After classification of the interest, next task क्या था, उस इंटरेस्ट को इवैल्यूएट करना। तो हर सोसाइटी में कुछ ऐसे बेसिक, बेसिक अजम्पशंस होते हैं जिन पर ये जो इंटरेस्ट है वो डिपेंड होता है। तो उन्हीं अजम्पशंस को इकट्ठा कर कर, अ, Roscoe Pound ने उसे Jural Postulates नाम दिया। और ये जो भी Jural Postulates है, Roscoe Pound ऐसा बता रहा है कि ये Jural Postulates एब्सोल्यूट नहीं है, लेकिन सो-, सोसाइटी के अंदर इनकी रिलेटिव वैल्यू ज़रूर है। तो जो वो Jural Postulates Roscoe Pound ने बताए हैं वो अब हम फर्दर डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट Jural Postulates क्या है? No one will commit intentional aggressions. कोई भी मैन सोसाइटी में इंटेंशनल अग्रेशंस किसी दूसरे मैन के, मैन यहाँ पर ह्यूमन बीइंग को बताए गए हैं। कोई भी पर्सन, कोई भी ह्यूमन बीइंग किसी दूसरे ह्यूमन बीइंग के लिए कोई भी इंटेंशनल अग्रेशंस नहीं रखेगा, मतलब किसी के भी बारे में कुछ बुरा नहीं सोचेगा। ये फर्स्ट सिविलाइज सोसाइटी में फर्स्ट अजम्पशन जो है वो Roscoe Pound ने दिया है, जो कि आज की लाइफ में अगर हम देखें तो लॉ ऑफ क्राइम से रिलेटेड हमें समझ आता है। सेकेंड Jural Postulate से men may control for beneficial purposes what they have discovered and created by their own labor.
तो इसे हम एलेबोरेट कैसे करेंगे? अगर किसी व्यक्ति ने अपने खुद के बेनिफिशियल पर्पस के लिए कोई भी नई चीज़ का इन्वेंशन किया हो या कोई चीज़ डिस्कवर की हो जिसके ज़रिए से वो बेनिफिट उसे मिल सके, तो उस चीज़ को कंट्रोल करने का, उसके ज़रिए से बेनिफिट, बेनिफिट पाने का उस इंसान को पूरा हक होना चाहिए। ऐसा जो है वो Roscoe Pound civilise society में अज्यूम कर रहा है। जो आज की लाइफ में अगर हम देखें तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड नज़र आता है। जैसे कि कोई इंसान कोई नई चीज़ का इन्वेंशन करता है तो उसका पेटेंट उसे लिया जा सकता है। कॉपीराइट, पेटेंट, ट्रेडमार्क, ये सभी चीज़ों से सेकेंड Jural Postulates रिलेटेड है। थर्ड क्या है? Everyone will act in good faith. मतलब अगर कोई भी इंसान किसी दूसरे इंसान के साथ में कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है या कोई भी एग्रीमेंट कर रहा है तो उस इंसान को उस एग्रीमेंट के लिए काम करते वक्त गुड फेथ में काम करना चाहिए, ना कि बैड फेथ में। यानी कि दूसरे की, दूसरे को धोखा देने की क्या है उसकी भावना नहीं होनी चाहिए। उसका, उसका जो मेन मोटिव है वो गुड फेथ में काम करना होना चाहिए। उस कॉन्ट्रैक्ट में जो भी बातें तय हुई है उन्हीं बातों के ऊपर अमल करना चाहिए। ऐसा Roscoe Pound उसके थर्ड Jural Postulate में अज्यूम कर रहा है। Fourth Jural Postulate is everyone will act with due care without any injury to the others. It means that in every civilized society man must be able to assume that everyone will act in due care without doing any injury to the other and taking proper due care of that particular work. मतलब कोई भी ऐसा काम न करे जिससे कोई भी अन्य व्यक्ति को हानि पहुंचे, जो कि नेग्लिजेंस और टॉर्ट लॉ से रिलेटेड है। लास्ट Jural Postulate जो Roscoe Pound ने बताया है कि others who maintain things and make of their proper use within their proper limit. It means that if any person who bring anything for his beneficial purpose which is a dangerous thing, मतलब ऐसी कोई भी चीज़ जो कि डेंजरस है और कोई भी इंसान ने अपने बेनिफिशियल पर्पस के लिए, अपने इस्तेमाल के लिए उसे लेकर आया हो, तो उसे उस, अपनी, उसकी पूरी ख्याल रखना चाहिए कि उस चीज़ के ज़रिए से अगर वो चीज़ एस्केप हो जाए उसके प्रॉपर लिमिट से, तो उसके ज़रिए से कोई भी अन्य व्यक्ति को हानि न पहुंचे। अगर ऐसा होता है तो वो व्यक्ति जिसने खुद के बेनिफिशियल पर्पस के लिए वो चीज़ लाई है, वही इसके लिए जिम्मेदार माना जाएगा। ऐसा अज्यूम किया जा रहा है सिविलाइज सोसाइटी में, जो कि Roscoe Pound ने अपने फिफ्थ Jural Postulate में बताया है, जो कि हम देखें तो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के कंसेप्ट से रिलेटेड है। तो ये थे Jural Postulates जो Roscoe Pound ने बताए हैं, और Roscoe Pound ने ऐसा कहा है कि ये Jural Postulates एब्सोल्यूट नहीं है, लेकिन इनकी सोसाइटी में रिलेटिव वैल्यू ज़रूर है। और अगर जैसे ही सोसाइटी में चेंजेस होते रहेंगे तो ये Jural Postulates भी चेंज होते रहेंगे। इन इन Jural Postulates में कोई न्यू Jural Postulates भी ऐड हो सकते हैं। ये इनका काम क्या है Jural Postulates का? सोसाइटी के लिए एक प्रॉपर गाइडलाइन प्रोवाइड करना जिसके ऊपर सोसाइटी का बिहेवियर डिपेंड करता हो। तो इस Social Engineering Theory को बहुत से jurist ने क्रिटिसाइज़ किया है। तो इन क्रिटिसिज्म्स के बारे में अगर हम देखें तो उनमें से फर्स्ट क्रिटिसिज्म यह है कि no yardstick to measure the interest. इसका मतलब ऐसा होता है कि अगर दो इंटरेस्ट के बीच में बैलेंस करने की बात आए तो उसे बैलेंस करते वक्त प्रॉपर मेजरमेंट करने के लिए इंटरेस्ट की तो कोई यार्डस्टिक या कोई इक्विपमेंट तो अवेलेबल है ही नहीं। तो jurist का मानना यह है कि ये जो भी इंटरेस्ट को बैलेंस करना है तो उसके लिए कोई इक्विपमेंट तो है ही नहीं, तो उसे बैलेंस कैसे करे। तो ये था पहला क्रिटिसिज्म। दूसरा ये है कि danger to individual freedom. Roscoe Pound ने उसकी Social Engineering Theory में ऐसा कहा है कि अगर इंडिविजुअल इंटरेस्ट और सोशल इंटरेस्ट के बीच में अगर कौन सा इंटरेस्ट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए इस बारे में डिस्कस किया जाए या कॉन्फ्लिक्ट हो जाए तो सोशल इंटरेस्ट को ऑलमोस्ट हर वक्त ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन ऑफ वांट्स है, ऐसा Roscoe Pound ने बताया। तो फिर बहुत से jurist ने उसे क्रिटिसाइज करते वक्त ये कहा कि फिर इंडिविजुअल इंटरेस्ट का क्या, इंडिविजुअल इंटरेस्ट के लिए क्या करना चाहिए। तो ये था सेकंड क्रिटिसिज्म जिसके अंदर इंडिविजुअल फ्रीडम को डेंजर माना गया है। इंडिविजुअल फ्रीडम डेंजर में है ऐसा बहुत से jurist कहते हैं। तो थर्ड क्या है, इंटरेस्ट आर ओवरलैपिंग। अगर हम देखें Social Engineering Theory के अंदर जो भी theory of interest Roscoe Pound ने बताई है तो उसके अंदर इंडिविजुअल इंटरेस्ट, इंडिविजुअल इंटरेस्ट किस में आता है, प्राइवेट इंटरेस्ट में। तो प्राइवेट इंटरेस्ट और जो सोशल इंटरेस्ट में जो भी ह्यूमन पर्सनैलिटी है तो ये टोटली ओवरलैपिंग हमें नज़र आता है।
और अगर हम लॉज भी जब एप्लीकेबल हो रहे हैं तो देखिए तो criminal laws most of the interest के लिए क्रिमिनल लॉज अप्लाई हो रहा है, या फिर कॉन्ट्रैक्ट लॉ का भी बहुत ज़्यादा वक्त वहाँ पर बात आ रही है, कॉन्स्टिट्यूशन भी बहुत ही इंटरेस्ट में अप्लाई हो रहा है, तो हर वक्त इंटरेस्ट का ओवरलैपिंग हो रहा है। तो इस बात को क्रिटिसाइज करते हुए बहुत से jurist ने क्या कहा है कि इंटरेस्ट क्या हो रहे हैं, ओवरलैप हो रहे हैं, इसलिए इस theory का कोई भी इम्पोर्टेंस नहीं है, ऐसा jurist criticise कर रहे हैं। तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने social engineering theory, theory of interest, five Jural Postulates and criticisms on the theory के बारे में डिस्कस किया। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।